सबत के दिन का आशिशित समय आ गया है आपको देखकर अच्छा लगा परमिश्र आपको आशिश दे आज आईए हम मैं कौन हूँ शिर्शक उबदेश के साथ परमेश्वर के वचन का अधिन करें दुनिया में विबिन्य प्रकार की नोकरिया है उनमें से विध्वान, विवसाई, शिक्षक, डॉक्टर, वकील, आदी है कई तरह के काम होते हैं लेकिन हम क्या कर रहे हैं सभी लोग कुछ न कुछ कर रहे हैं लेकिन हम क्या कर रहे हैं आज हमें बाइबल के द्वारा इस मामले के बारे में परमेश्वर से मदद मांगने की जरूरत है परमेश्वर हमें किस तरह के लोगों के रूप में मानते हैं आज आईए हम परमेश्वर के जवावों पर एक नजर डालें आईए हम दूसरा कुरंतियों की पुस्तक अध्यातीन को एक साथ खोले आईए हम दूसरा कुरंतियों अध्यातीन आएच्छे की शिक्षाओं की जाच करें यह लिखा है, जिसने हमें किसके सेवक नई वाचा के सेवक होने के योग भी किया। हम दूसरा कुरंतियों की पुस्तक अधिया तीन में पुष्टी कर सकते हैं कि हम कौन हैं, यह वह मिशन है जो परमेश्वर ने हमें दिया है। परमेश्वर ने हमें पवित्र आत्मा की यूग में जनम लेने की अनुमती थी और हमें नई वाचा के सेवक कहा। आए हम एक और आयत के साथ जारी रखें। आए हम दूसरा तिमुतियों की पुस्तक अधिया चार पर जाए। आए हम अधिया चार आयत पांच देखें। पर तु सब भातों में सावधान रहे। दुख उठा, सु समाचार प्रचार का काम कर और अपनी सेवा को पुरा कर। दूसरा कुरंतियों अधिया तीन और दूसरा तिमुतियों साथिया चार में भी परमेश्वर हमें अपना मिशन बता रहे है। आए हम प्ररितो की पुस्तक अधिया एक पर जाए। आए हम प्ररितो अधिया एक देखे। प्ररितो अधिया एक आयत छे में लिखा है। अतह उन्होंने इखटे होकर उससे पूछा। हे प्रभू, क्या तु इसी समय इसराइल को राज फेर देगा। उसने उनसे कहा। उन समयों या कालों को जानना जिनको पिता ने अपने ही अधिकार में रखा है। तुमारा काम नहीं। परंतु जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा, तब तुम सामर्थे पाओगे। और यरुशलेम और सारे यहुदिया और सामर्या में और पृत्वी की छोड तक मेरे गवा होंगे। जैसा कि हम दूसरा कुरंतियों अध्याए तीन, दूसरा तिमतियों सद्याए चार और प्रेरितों अध्याए एक पढ़ते हैं, परमेश्वर के जवाब के अनुसार हम कौन हैं। हम नई वाच्चा के सेवक, प्रचारक और परमेश्वर के गवा हैं। क्या उनका एक ही अर्थ नहीं हैं? भले ही शब्द थोड़े से अलग हैं, लेकिन परमेश्वर हमें इस सवाल का जवाब समझा रहे हैं कि हम कौन हैं। इतना ही नहीं। आईए हम मतियाए चार पर जाएं। मतियाए चार आईए मतियाए चार आयत 19 देखें। येश्व ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ, और मैं तुमको मनुष्यों के पकड़ने वाले बनाओंगा। अर्थार वो हमें मनुष्यों की मच्वे बनाएंगे। दूसरा कुरंतियों अध्याए तीन, दूसरा तिमतियुस अध्याए चार, प्रलितो अध्याए एक और मति अध्याए चार के द्वारा, हम समझ सकते हैं कि पवित्रात्मा की यूग में परमेश्वर की संतानों को कौन होना चाहिए? परमेश्वर विभिल अभिवेक्तियों के द्वारा एक ही संदेश देते हैं, क्या आप सभी इसे नहीं समझ सकते? मनुष्यों के मच्वे, मेरे गवा, प्रचारक और नई वाचा के सेवक, सभी लोगों, क्या वे अलग हैं? बले ही बाइबल अलग-अभिवेक्ति का उप्योग कर रही है, लेकिन वो एक ही संदेश को दोरा रही है, हमें इस प्रित्वी पर क्या करना चाहिए? जब परमेश्वने कहा नई वाचा के सेवक, तो हम इसे नहीं समझते हैं, जब परमेश्वने कहा मेरे गवा, तो हम इसे नहीं समझते हैं, इसलिए परमेश्वने का व्यात्मक अभिवेक्ति मनुष्यों के मच्वारे का भी उप्योग किया, हाला कि हम अभी भी इसे नहीं समझते हैं. इसलिए परमेश्वर ने नभी एजेकेल को बुलाया और एक बार फिर जोड दिया कि हमें इस प्रित्वी पर क्या करना चाहिए? आए हम एजेकेल अधिया तीन आयत सत्रा देखें. अधिया तीन आयत सत्रा में लिखा है. है मनुष्य की संतान, मैंने तुझे इसराइल के गराने के लिए क्या पहरुवा नियुक्त किया है? चुकि हम इसे नहीं समझते हैं, इसलिए परमेश्वर ने एक सैन्य शब्द पहरेदार का भी उप्योग किया. इस अंतिम युग में स्वर्गे संतानों को क्या करना चाहिए? परमेश्वर ने कहा, नई वाचा के सेवक, प्रचारक, मेरे गवा, मनुष्यों के मच्छवारे और पहरुवे. सबी लोगों क्या वे अलग है? वे एक ही है. इस प्रकार हमें प्रचारक, मनुष्यों के मच्छवारे, परमेश्वर के गवाः और नई वाचा के सेवक बनना चाहिए. इस कारण से मुझे आशा है कि हम विश्वास के मार्क पर चलेंगे, जिसमें किसी को कोई पच्चतावा नहीं होगा. इसके अलावा, सुसमाचार का प्रचार करते हुए, हमें सीखना चाहिए, और महसूस करना चाहिए कि स्वर्य पिता और माता ने अपनी संतानों को बचाने के लिए कितनी कड़ी मेहनत की है. क्या हमें उन सभी मार्गों का अनुभव नहीं करना चाहिए, जिस पर परमेश्व कर हमारे लिए चले? केवल तभी हम महसूस कर सकते हैं कि स्वर्य पिता और माता ने हमें बचाने और हमें पापों की शमा देने का हर संभव प्रयास किया है. उन्होंने स्वर्ग की महिमा को पीचे छोड़ दिया और अपनी संतानों के लिए बहुत मेहनत की. जब हम स्वर्ग के राज्ज में लोटेंगे, तब हम सब कुछ समझ जाएंगे. इस कारण से परमेश्वर हमसे कह रहे हैं, मैंने तुम्हें नई वाचा के सेवक बनाया है, सु समाचार प्रचार का काम करो, मेरे गवा बनो, मैंने तुम्हें मनुष्यों का मच्वारा बनाया है, मैंने तुम्हें पहरुआ बनाया है, जो लोग पहरुए को भी नहीं समझ उनके लिए परमेश्व ने दूसरा तिमुतियु सद्या चार में एक सरल अभीव्यक्ति का उपयो किया है। आये हम अधिया चार आयत एक देखे। परमेश्वर और मसी येश्यु को गवा करके जो जीवितों और मरे हुऊं का न्याय करेगा और उसके प्रकठोने और राज्य की सुधी दिला कर मैं तुझे आदेश देता हूँ कि हमें क्या करना चाहिए तु वचन का प्रचार कर समय और असमय तयार रहे परमिश्वर की शिक्षाओं में वचन का प्रचार करना है हमें इसके महत्व को समझना चाहिए सब प्रकार की शहन शिल्ता और शिक्षा के साथ उल्हाना दे और डाट और समझा क्योंकि ऐसा समय आएगा जब लोग खरा उब्देश न सह सकेंगे पर कानों की घुजली के कारण अपनी अभिलाशाओं के नुसार अपने लिए बहुत से उब्देशक बटोर लेंगे का काम कर और अपनी सेवा को पूरा कर मसी भ हमारे पापो के कारण और सभी मानवजाती के लाब के लिए कुरूस पर चड़ाय गए थे इसलिए हमें भी परमेशर के उधारन का पालन करते वे दुए दुनिया को लाब पहुचाना चाहिए और मानवजाती का मार्वदर्शन करना चाहिए. जब हम बच्चे थे, हम केवल एक बच्चे की तरह सोच सकते थे. एक बच्चे के रूप में हम केवल अपनी परवा करते थे. बच्चे भूके होने पर भोजन के लिए रोते हैं या अपने डाइपर बदलने के लिए रोते हैं. लेकिन जिनके पास परिपक्व विश्वास होता है, वे दूसरों के लाप के बारे में सोचते हैं. हमारा विश्वास बच्चे के विश्वास से एक सयाने विक्ती के विश्वास में विक्सित होना चाहिए. जब हमारे पास आत्म सैयम होता है, दूसरों के लिए खुद को बलिदान करते हैं और दूसरों की बातों को मानते हैं, तो उद्धार का कारिय हासिल किया जा सकता है। इसलिए दूसरा दिमुतियों सध्याय चार इसे एक अच्छे दुख की रूप में वर्नित करता है और हमें एक सूसमाचार प्रचारक का कारिय करना सिखाता है। इस कारण से परमेश्वर हमें कहते रहते हैं, नई वाचा के सेवक, सु समाचार प्रचारक, मेरे गवा, मनुश्यों के मच्छवे और पहरुए. इसके अलावा, कई अभिवेक्तियों के द्वारा जैसे की, जो समय और असमय परमेश्वर के वचन का प्रचार करते हैं, परमेश्वर हमें बता रहे हैं, कि संसार को भचानी के लिए हमें क्या करना चाहिए, कोई भी यह ना कहें कि, मैं समझ नहीं पाया, मुझे मालूम नहीं था, इसलिए परमेश्वर हमें विबिल्ने तरीकों से सिखा रहे हैं, परमेश्वर ने अपनी संतानों को, संसार को भचाने और प्रकाश के स्वर्ग दूतों के रूप में कारे करने के लिए, उनका मिशन जागरत किया है, मतिरचित सुसमाचार अधिया 28 में हमें क्या करने की आग्या दी गई है, क्या येश्व ने नहीं कहा, सभी जातियों के लोगों को चेला बनाओ, उन्हें सिखाओ, और परमेश्वर के वचन का प्रचार करो, आई यह मतिया 28, आयत 18 देखे, येश्व ने उनके पास आकर कहा, स्वर्ग और प्रित्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसलिए तुम जाओ, सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ, और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्रात्मा के नाम से पप्तिस्मा दो, और उन्हें सब बाते जो मैं तुम्हें आग्यदी है, मानना सिखाओ, और देखो, मैं जगत के अंत तक सदा तुमारे संग हूँ। मसी ने हमें यह भी सिखाया कि प्रचार करना बच्चे को जरम देने के दर्द से गुजरने जैसा है, जिसका अर्थ है कि यह आसा नहीं है, परमेश्वर अच्छी तरह से जानते हैं कि सुसमाचार का प्रचार करना सरल नहीं है। फिर उन्होंने हमें इतना कठिन कारे करने के लिए क्यों कहा? जब हम मसी को देखते हैं, तो उनका पूरा जीवन हम पापियों को बचाने के लिए था। यदि वह स्वर्ग में ही रहे होते, तो उन्हें महीमा प्राप्त होती और इस पृत्वी पर उनका अपमान नहीं होता। लेकिन उन्होंने अपनी संतानों को पापो की शमा देने के लिए उन सभी अपमानों को सहन किया। परमेश्व ने अपनी संतानों से सोयम से कही अधिक प्रेम किया। क्या उन्होंने ऐसा मार्ग इसले नहीं चुना क्योंकि वो हमसे प्रेम करते हैं। मर्ती हुई आत्माओं को सुसमाचार का प्रचार करते हुए। परमेश्व ने हमें अच्छे दुखों में भाग लेने की अनुमती दी। यसु समाचार प्रचार करने का मिशन है। दूसरे शब्दों में परमेश्व ने हमें सबसे सुन्दर मार्ग दिया है। आए हम मर्कुस रचित्सु समाचार अधिया 16 पर जाए। सु समाचार प्रचार करो। सभी लोगों परमेश्वर हमें एक चीज की आग्या देते हैं। परमेश्वर हमें नभीयों की विभिन अभिवेक्तियों के माध्यम से लगातर यह एक बात सिखाते हैं। ताकि जब हम स्वर्ग लोटेंगे तो हमें पच्तावा नहीं होगा। परमेश्वर हमें जगाते हैं कि हमें इस प्रिथ्वी पर क्या करना चाहिए ताकि हम उसके लिए तैयार ही कर सके। कुछ लोग कह सकते हैं, इस प्रिथ्वी पर मेरे जीवन का कोई उद्देश नहीं था, मुझे पता नहीं था कि क्या करना है। हम स्वर्ग में ऐसे बहाने नहीं बना सकते हैं। क्यों, जैसा कि हमने अब तक अध्यान किया है, परमेश्वन इस पस्ट रूप से हमें आशिशित होने का मार्ग सिखाया है। इसलिए हमें इसे हलके में नहीं लेना चाहिए। हम में से किसी को भी उनके वच्चनों को सुनने और समझने में असफल नहीं होना चाहिए। अभी भी बहुत से लोग हैं जो सुसमचार का इंतजार कर रहे हैं। उनमें से बहुत से सियों नहीं लोटे क्योंकि उन्होंने सुसमचार नहीं सुना है। इसलिए क्या ये नहीं लिखा है कि हमें जाकर उन्हें प्रचार करना चाहिए? इसलिए हमारा मिशन क्या है? परमेश्व ने हमें नई वाचा के सेवक कहा. परमेश्व ने हमें सुसमाचार प्रचारक और मेरे गवाबी कहा. उन्होंने हमें मनुश्यों के मछवे, पहरूए, वचन का प्रचार करने वाले और जो लोगों को पिता और पुत्र और पवितरात्मा की नाम से बप्तिस्मा देते हैं, कि उपादी दी। उन्होंने यह भी कहा कि हम वे हैं, जो सब देशों के लोगों को सूसमचार सुनाते हैं इसलिए मेरा मानना है कि प्रचार करना हमारे सूसमचार और हमारे विश्वास के जीवन की सबसे महत पूर्ण चीजों में से एक है आएए हम एक साथ मरकुस रचित्सू समचार अध्या एक पर एक नजर डाले आएए हम आयत 35 देखे भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वह उठकर निकला और एक जंगली स्तान में गया और वहाँ प्रातना करने लगा तब शेमोन और उसके साथी उसके खोज में गए जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढून रहे हैं उसने उनसे कहा आओ हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाए कि मैं वहाँ भी प्रचार करूँ क्योंकि मैं इसलिए निकला हूँ मसी का जीवन प्रचार का जीवन था यदि यह उनके स्वयम के आनंद के लिए है तो उने उत्पीडन प्राप्त करने या उन लोगों को जगाने का कोई कारण नहीं है जो सुनना नहीं चाते प्रचार करते समय कई कटिनाईया आती है जब हम निंदक लोगों से मिलते हैं तो हमें भीशन उत्पीडन का भी सामना करना पड़ता है लेकिन मसी हमें सिखाते है इसलिए मैं इस प्रित्वी पर आया हूँ प्रचार करना वह मार्ग है जिसे परमेश्वन ने स्वयम को खुशी देने के लिए नहीं चुना है बलकि मानवजाती को खुशी देने और उन्हें एक उजवल भविश्य देने के लिए चुना है हमें इस मार्ग का पालन करना चाहिए सभी लोगों यदि हम इन सब को समझने के लिए एक शन ले तो हम मैसूस कर सकते हैं कि परमेश्वन ने हमें नभियों के माध्यम से सिखाया है कि हम कौन है साथ ही हम मैसूस कर सकते हैं कि उन्होंने हमें सिखाया कि पवित्रात्मा के इस यूग में हमें क्या करना चाहिए परमेश्वर ने हमें अपने मिशन को समय और असमय करने के लिए कहा है उन्होंने कहा कि हमें इसका कभी अफसोस नहीं होगा क्या हमें परमेश्वर के सभी वचनों का पालन नहीं करना चाहिए तब परमेश्वर ने हमें नई वाच्चा की सेवक, सुसभाचार प्रचारक, मेरे गवा, मनुष्यों की मच्वे और पैरुवे जैसी उपादिया दी परमेश्वर ऐसी उपादी किसे देते हैं? उन लोगों को जिने परमेश्वर ने योग्य ठेराया है, आत्विक दुनिया में ये सबसे अच्छी उपादिया है। आए हम पहला थेस्लोंिकियों की पुस्तक अध्यादो पर जाए। पहला थेस्लोंिकियों की पुस्तक अध्यादो आयत तीन क्योंकि तुम्हारा उब्देश ना ब्रह्म से है और ना अशुदता से और ना चल के साथ है पर जैसा परमेश्वने हमें योग्य ठेरा कर क्या सोपा है? सु समाचार सोपा हम वैसा ही वर्नन करते हैं और इसमें मनुष्यों को नहीं परन्तु परमेश्वर को जो हमारे मनों को जाचता है प्रसन्य करते है परमेश्वर को प्रसन्य करने के लिए परमेश्वर ने हम से क्या कहा? उन्होंने हमेशु समाचार का प्रचार करने के लिए कहा तब परमेश्वर के द्रिष्टी कोन में हम कौन है? क्या उन्होंने कहा कि हम आशाहीन पापी है? बले ही हम पापी है, लेकिन परमेश्वन ने हमें सबसे धर्मी माना. नू के दिनों में, जब परमेश्वन ने जल के द्वारा संसार का न्याय किया, तब परमेश्वन ने नू को सबसे धर्मी वेक्ति माना. इस प्रकार सभी दुष्ट लोगों को दंडित करने से पहले क्या परमेशों ने उसे अपना संदेश देने के लिए एक प्रचारक के रूप में नियुक्त नहीं किया बाइबल में उसे धर्मी के रूप में वर्नित किया गया है उसी तरह परमेश्व ने हमें सबसे धर्मी माना आट अरब लोगों में से परमेश्व ने हमें महिमा की ऐसी उपादिया दी नई वाचा के सेवक, सु समाचार प्रचारक, परमेश्वर के गवा, मनुश्यों के मच्वे, पैरुए और परमेश्वर के वचन का प्रचार करने वाले। परमेश्वर किसी ऐसे वेक्ति को कभी भी ऐसी उपादी नहीं देते, जिसे वो धर्मी नहीं मानते। इसलिए परमेश्वर ने उन्हें सु समाचार सौपा है। वे धर्मी, भरोसे मन और विश्वास योग्य हैं। जोकि परमेश्वर ने इस तरह से हम पर विश्वास करते हैं, इसलिए हमें कभी भी उनके भरोसे के साथ विश्वास घात नहीं करना चाहिए। हमें परमेश्वर के प्रधी विश्वास योग्य रहना चाहिए। तक अध्या एक में एक और आयत पर जाए, पहला तिमितिस अध्या एक, आएए हम आयत बारा में परमेश्वर की शिक्षा देखे, मैं अपने प्रभू मसी येशु का, जिसने मुझे सामर्थ दी है, धन्यवाद करता हूँ, कि उसने मुझे क्या, विश्वासयोगी समझ कर, क अर्थार्थ उन्होंने हमें किस पत पर नियुक्त किया, परमेश्वर ने हमें नई वाचा के सेव को, उनके गवाह और प्रचारों को का पत सोपा है, जब कोई कमपनी में अधिकारी का पत धारन करता है, तो बहुत से लोग उनकी और देखते है, वह वास्तों में महान है, मैं उनका सम्मान करता हूँ, फिर भी स्वर्ग के स्वर्ग दूद भी हमारे पत से इरशा करते है, परमेश्वर ने हमें ऐसा पत दिया है, क्योंकि वह हम पर भरोसा करते है, आईए हम आयत तेरा देखे, मैं तो पहले निंदा करने वाला और सताने वाला और अंधेर करने तो भी मुझ पर दया हुई, क्योंकि मैंने अविश्वास की दशा में बिन समझे भूजे ये काम किये थे। जब प्रेरित पॉलुस परमेश्वर को नहीं जानता था, तो उसने परमेश्वर के लोगों को गिरफतार करवाया। उसने स्टिफनुस जैसे माहान लोगों की हत्या में भी अगवाई की। लेकिन बले ही वह सबसे बड़ा पापी था, परमेश्वर ने उस पर दया की। उन्होंने पॉलुस को चुना, उस पर भरोसा किया और उसे एक प्रेरित और यहां तक की प्रतम चर्च के नेता की उपादिया दी। क्या इसी कारण नए नियम में लिखी गई कई पुस्तकों के माध्यम से हम पॉलुस के कारियों और परमेश्वर के अनुग्र को नहीं समझ सकते। सबसे अच्छी बात यह थी, कि वह सही तरह से जानता था कि वह कौन है, वह जानता था कि वह इस पृत्वी पर क्यों पैदा हुआ था, और उसने अपने मिशन को इमानदारी से पूरा किया। परमेश्वर ने हमें धर्मी होने के लिए योग ये ठहराया, और पहला थे मिटियों सध्या एक के अनुसार, उन्होंने हमें विश्वासियों के माना। इस प्रकार उन्होंने हमें नई वाचा के सेवक, पत्रस और योहनना जैसे मनुश्यों के मच्वे और अपने गवाब बनाया। आए हम इस मिशन को इमानदारी से अंजाम दे, आए हम सभी लोगों के सामने हमारे परमेश्वर की बढ़ाई करें और नई वाचा का प्रचार करें जो हमने परमेश्वर से सीखा है, ताकि जब हम स्वर्ग लोटे, तो हमें कोई पच्चतावा ना हो, ओ, मुझे थोड़ा और प्रचार करना चाहिए था, मुझे और मेहनती होना चाहिए था, इसके बजाए, आए हम अपना सर्वत्तम करें, ताकि हमें कोई पच्चतावा ना हो, जब हम संसार के आट अरब लोगों से पूछते हैं, आप इस पृत्वी पर क्यों पैदा हुए, तब बहुत से कहां जा रहे हैं, वे सबसे अच्छा जीवन चीते हैं, इसके अलावा, परमेश्वन ने हमें यह भी बताया, कि इस पृत्वी पर रहते हुए हमें क्या करना चाहिए, चोकि परमेश्वने में इतना विस्तृत विवरन दिया है, इसलिए कोई भी यह नहीं कह सकता, मैं कौ परमेश्वन ने हमें नई बाचा के सेवक बनने के लिए कहा, उन्होंने हमें यह भी सिखाया, कि हम स्वर्ग के पापी हैं, और जब हम पापों की शमा प्राप्त करते हैं, तो हम हमारे स्वर्गे घर लोट सकते हैं। परमेश्वन ने हमें सभी लोगों को अपनी करने के आग्यादी है, चाहे वे सुने या न सुने. मुझे आशा है कि हम इस वर्ष उस मिशन को पूरा करेंगे ताकि पिता और माता प्रसन न हो और सियोन की संतान्सवर गे माता के पास कबुत्रों की तरह उड़ आए. हम इस प्रित्वी पर नई वाच्चा का प्रचार करने आये हैं. केवल पहलोटे, जिने परमेश्वर सबसे धर्मी मानते हैं, इस मिशन को कर सकते हैं. हमारे पास किसी को भचाने या उन्हें मरने देने की शक्ती है. जो परमेश्वर के वचन को स्वीकार करते हैं, वे जीवित रहेंगे. लेकिन जो इसे स्वीकार नहीं करते, उनका क्या होगा? वे नश्ट हो जाएंगे. बले ही स्वर्ग में कई स्वर्दू थे, लेकिन क्या कोई इतना महत पूर्ण पद्धारन कर सकता है? हमें इस प्रित्वी पर लक्षिहीन होकर जीने, और इन महिमा में आत्मिक बातों को न समझ कर, इस भवमुल्य समय को बरबाद नहीं करना चाहिए. आए हम अपना समय सार्थ तक शनों से भरे, ताकि हम स्वर्ग पिता और माता को खुशी दे सके. आए हम एक और बात पर विचार करें, यदि कोई बच्चा हो जाता है, तो परिवार में कौन सबसे अधिक शोक मनाएगा? यदि एक पिता, एक माता, एक बड़ा भाई, एक बड़ी बेन और एक छोटा भाई हो, तो सबसे अधिक दर्द किसे होगा? आप सही हो, वह माता है. फिर, यदि खोया हुआ बच्चा फिर से मिल जाए, तो सबसे बड़ा आनंद किसको होगा? वह माता को होगा. बेशक पिता और बाई, बेहन भी खुश होंगे. खोय हुए बच्चे को पाकर कौन खुश नहीं होगा? हाला कि माता सबसे बड़े दुख और खुशी का अनुबव करती है. तब क्या आप सुवर्गे माता को बहुत खुशी नहीं देना चाहते? आइए हम सभी पिता और माता को खुशी देने की पूरी कोशिश करें. साथी, आइए हम हमारे प्रियस्वर्गे परिवार के सदस्यों को देर सारी खुशिया दे. यह आशा करते हुए कि यह वर्ष आनन से भरा होगा. मैं आज की उप्देश को समा करना चाहूंगा. आपका बहुत बहुत धन्यवाद.